नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग हरियाणा पुलिस कांस्टेबल का जो एग्ज़ाम है वो कब तक हो सकता है, एक्सपेक्टेड डेट देखने वाले हैं। कुछ आपको अपडेट बताना चाहूँगा कि कुछ अपडेट निकल कर आ रहे हैं जिससे पता चल रहा है कि हरियाणा पुलिस का एग्ज़ाम बहुत जल्द कंडक्ट कराया जा सकता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हरियाणा पुलिस कांस्टेबल एग्ज़ाम के लिए आपका पहला अपडेट निकल कर आ रहा है कि देखिएगा, इस अपडेट में बताया जा रहा है कि HSSC जो है, जो अपकमिंग जो एग्ज़ाम है, मतलब बचे हुए जो एग्ज़ाम है, जो वैकेंसी निकली थी, उनको करवाने के मोड में आ चुका है। बताया जा रहा है कि HSSC जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर के बीच आपके एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकते हैं और बहुत सारी ऐसे कंपनियों को टेंडर दे रहा है जो एग्ज़ाम कराने के लिए, मतलब जितनी सी जो टेंडर होते हैं कौन-कौन कंपनी ले सकता है, उनको एग्ज़ाम कराने के लिए दे रहा है। ओके, जिससे कि आपका एग्ज़ाम आसानी से कंडक्ट कराया जा सके। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए इससे ये साबित होता है कि हरियाणा पुलिस का जो एग्ज़ाम है आपका वो जुलाई अगस्त के बीच में हो सकता है, जुलाई और अगस्त के बीच में। और कल दूसरा अपडेट निकल आया, निकल कर आ रहा है कि एक नोटिस जारी हो रहा था जो कि फेक नोटिफिकेशन था, जिसमें था हरियाणा ग्राम सचिव को एग्ज़ाम को लेकर। तो उसमें बताया जा रहा था कि इस तारीख को आपका ग्राम सचिव का पेपर हो सकता है, तो वो फेक नोटिफिकेशन था, उस पर मत आइएगा और जो रियल नोटिस है वो आपको जल्दी देखने को मिलेगा। इन दो अपडेट से आपको मैं बताना चाहूँगा कि आपका जो हरियाणा पुलिस का एग्ज़ाम है वो जुलाई के लास्ट में या फिर अगस्त के पहले या सेकेंड वीक में आपको देखने को मिल सकता है एग्ज़ाम, और नोटिफिकेशन इसका जल्द आ सकता है एग्ज़ाम डेट को लेकर। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। ओके, तो कमेंट करके अपना कोई भी मतलब क्वेरी है उसको पूछ सकते हैं। Thank you.